जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ddt के बारे में। इसका पूरा नाम जानते हैं कि यहाँ पे ddt इसको शॉर्ट में या संक्षेप में कहा जाता है। तो एक जो पहला डी है इसका मतलब होता है डाइक्लोरो, दूसरे वाले डी का फुल फॉर्म होता है डाईफिनाइल और टी का मतलब होता है ट्राइक्लोरोइथीन। हो सकता है अभी आपको ये स्पष्ट ना हो, लेकिन आगे चल के मैं आपको संरचना की सहायता से ये क्लियर जरूर करूंगा। ddt एक सफेद रंग वाला स्वादहीन गंधहीन जल में कम घुलनशील क्रिस्टलीय रासायनिक यौगिक है। बच्चों क्लियर हुआ? ddt जो होता है वो सफेद रंग वाला होता है, इसमें गंध नहीं आती है। अगर आप सूंघेंगे तो पता नहीं चलेगा आपको, आपके पड़ोस में डाल दिया है तो भी आपको पता नहीं चलेगा इस केमिकल के बारे में। जल में बहुत कम घुलता है, वसा में ज्यादा घुलता है। तेल लेके आइए तो कार्बनिक जो विलायक है उनमें ये ज्यादा घुलता है, पानी में तुलनात्मक रूप से काफी कम घुलता है और क्रिस्टलीय ये पाउडर फॉर्म में मिलता है जी। ये इसकी संरचना है जी, इसकी संरचना को समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे दो कार्बन जो है एकल बंध से जुड़े हुए हैं, इस वाले कार्बन पे लगे हुए हैं तीन क्लोरो, तो क्या बोलते हैं तीन को ट्राई क्लोरो। अब अगर यहाँ पे तीन एच लगे होते, सी एच थ्री होता तो नाम क्या होता है ट्राई क्लोरो इथीन। लेकिन इस वाले कार्बन पे दो प्रतिस्थापी और लगे हुए हैं, फिनाइल लगे हैं, है ना जी। और फिनाइल जो यहाँ पे रिंग लगे हैं उनमें लगे हैं क्लोरो, यहाँ भी क्लोरो है, यहाँ भी क्लोरो है, तो नाम क्या होगा जी डाई क्लोरो डाईफिनाइल। देखिए dichloro diphenyl trichloroethene. Clear हुआ? मूल जो यहाँ पे चेन है वो ये वाली दो कार्बन की है। क्लियर हुआ? इसका अणुसूत्र जो होता है सी चौदह एच नौ सी एल पांच होता है और गलनांक होता है एक सौ आठ दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस। अठारह सौ चौहत्तर में ऑस्ट्रियन वैज्ञानिक ऑथमर जेडलर ने सर्वप्रथम ddt का संश्लेषण किया था। बच्चों अठारह सौ चौहत्तर में ऑस्ट्रिया की एक वैज्ञानिक थी जिनका नाम था आथमर जेडलर। उन्होंने सबसे पहले प्रयोगशाला में ddt या फिर डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन को बनाया था। क्लियर है आपको? उन्नीस सौ उनतालीस में स्विस वैज्ञानिक पॉल हरमन मुलर ने ddt के कीटनाशक गुणों को सार्वजनिक किया। मुलर के इस ddt प्रयोग से द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मलेरिया और टाइफाइड जैसे महारोगों से निजात मिली और 1948 में मुलर को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बच्चों, हुआ क्या था, उन्नीस सौ उनतालीस में एक स्विस वैज्ञानिक हुए पॉल हरमन मुलर, उन्होंने ddt के जो गुणधर्म थे उनके ऊपर अध्ययन किया तो उन्होंने देखा कि ddt का प्रयोग जो है वो कीट पतंगों को मारने के लिए बहुत अच्छे ढंग से किया जा सकता है। और उन्होंने लोगों को बताया कि ddt जो होता है वो किसी प्रकार के भी कीट पतंगे को नहीं छोड़ता है। और उस समय द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो सैनिक थे वो दुश्मन की गोली से कम परेशान थे और मच्छर, टाइफाइड, जुओं से ज्यादा परेशान थे, खटमलों से बहुत परेशान थे। और जैसे ही उन्होंने ddt के बारे में सुना तो उन्होंने इसका प्रयोग किया और पाया कि जैसे ही छिड़काव करते हैं ये सारे कीट पतंगे जो होते हैं ये मर जाते हैं। और 1948 में मुलर को इस कीटनाशक अध्ययन के बारे में जानकारी उपलब्ध कराने के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो देख लीजिए, कई बार दूसरों की खोज जो होती है वो किसी और के लिए फायदेमंद हो जाती है। जेडलर ने तो खोज करी लेकिन ले गए नोबेल पुरस्कार कौन? हरमन मुलर। 1945 में अमेरिका ने ddt की बिक्री को सार्वजनिक कर दिया था, ध्यान रखिएगा। अब लेते हैं ddt ki nirman vidhi कि कैसे हम ddt को बना सकते हैं। क्लोरोबेंजीन व क्लोरल को H2SO4 की उपस्थिति में दो अनुपात एक में गर्म करके ddt का निर्माण किया जाता है। देखिए यहाँ पे क्लोरोबेंजीन के दो मोल लिए हुए हैं, C C L three C H O, ये हमारा क्लोरल कहलाता है। H2SO4 की उपस्थिति में इस मिश्रण को गर्म करते हैं जिससे ddt बनाया जाता है। अब आपको याद क्या करना है, क्लोरोबेंजीन को इस प्रकार लिखना है। उसका यहाँ पे आप जानते हैं कि हर एक ये जो पांच कार्बन है इन पांचों कार्बन पे एक एच लगा हुआ है। तो क्लोरो जो यहाँ पे लगा हुआ है परमाणु, इसके जो बिल्कुल विपरीत स्थिति में हाइड्रोजन है, ये वाला हो या फिर ये वाला हो, ये यहाँ पे H2SO4 की उपस्थिति में जल बन के निकल जाते हैं। आप जानते हैं H2SO4 जो होता है वो निर्जलीकारक होता है और जल के निकालने के काम आता है। तो देखिए यहाँ से H निकला, CHO chloral का हमने O लिया, यहाँ से H लिया, ये आपका यहाँ से H2O बन के निकल जाता है। तो मैं यहाँ पे माइनस एच टू ओ भी लिख देता हूँ। अब देखिए ये सारा इस क्लोरल के साथ जुड़ जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचा है, CH, और CH के साथ में ये दोनों डाईफिनाइल, डाइक्लोरो डाईफिनाइल जो रिंग है ये जुड़ जाएंगे इस वाले CH पे। देखिए जुड़ गया है और यहाँ पे एक चीज मिसिंग है, क्लोरो तो हमने लगाया ही नहीं है, भूल गए हैं, तो यहाँ लगा देते हैं। नाम क्या हो गया, डाइक्लोरो डाईफिनाइल।
ट्राइक्लोरोइथेन। क्लियर हुआ? ddt ये हमारा बन गया। तो याद रखिएगा, क्लोरोबेंजीन के दो मोल, क्लोरल का एक मोल H2SO4 की उपस्थिति में गर्म करिए, जल निकल जाएगा। जल निकालने के लिए क्लोरोबेंजीन के विपरीत स्थिति से आप विपरीत जो यहाँ पे स्थिति है, यहाँ से बेंजीन के दो एच और क्लोरल का ओ निकाल दीजिए जल, और फिर इसको जोड़ दीजिए, बन जाएगा आपका ddt. उन्नीस सौ बासठ में रेचल कॉर्सन नाम के वैज्ञानिक ने ddt द्वारा हो रहे पर्यावरण पर दुष्प्रभाव की जानकारी दी। बच्चों, ddt जो होता है वो पर्यावरण में रहने वाले जीव जंतुओं को, यहाँ तक कि मानवों को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाने वाला एक रासायनिक पदार्थ है। उन्नीस सौ बासठ में ही इसके दुष्प्रभाव के बारे में रेचल कॉर्सन ने लोगों को बताना शुरू कर दिया था। और ऐसी बात नहीं है, जैसे इसके दुष्प्रभाव सामने आए लोगों ने इससे किनारा करना भी शुरू कर दिया। अमेरिका ने ddt बिक्री की रोक उन्नीस सौ बहत्तर में ही शुरू कर दी थी, लेकिन भारत में जो ddt पे आपकी रोक लगी वो लगी 2008 के बाद। धीरे धीरे लोगों ने इसका प्रयोग करना कम कर दिया और आज तो बिल्कुल बंद हो चुका है। अगर आप दुकान पे जाएंगे तो आपको ddt नहीं मिलेगा। अब लेते हैं ddt के उपयोग। जैसा कि आपको शुरू में ही बताया था, ddt का जो मुख्य उपयोग है वो कीट पतंगों को मारने में किया जाता है जी। और कीट पतंगों की बात करें तो मच्छर, खटमल, जुएं, ये वो कीट पतंगे हैं जो इंसान के साथ साथ जानवर को भी परेशान करते हैं। तो इन सबको मारने के लिए प्रयोग किया जाता था ddt. किया जाता था, हाँ, आजकल तो बंद हो गया है ना जी। अब लेते हैं ddt के दुरुपयोग या हानियां। हाँ, क्यों अमेरिका ने, क्यों भारत ने, क्यों दुनिया भर के देशों ने आज ddt का प्रयोग या और उत्पादन दोनों बंद कर दिए हैं? आइए जानते हैं कौन कौन से दुष्परिणाम होंगे। ddt के दुष्परिणाम की बात करें तो मछलियों, पशुओं, पक्षियों के लिए विषैला होता है जी। नवजात में कम वजन, स्तन और अन्य कैंसर कारक है, प्रजनन दोष को बढ़ाने वाला है, लीवर और तंत्रिका तंत्र को क्षति पहुंचाता है। बच्चों, ddt जो होता है वो जमीन के अंदर पड़ा रहता है लंबे समय तक, लगभग उसको पूर्ण रूप से विघटित होने में 50 से 60 साल का समय लगता है। और ये सरलता से जो भी इसके संपर्क में आता है, चाहे वो पक्षी हो, पशु हो या फिर मछलियां हो, वो सब मर जाती हैं। ये जहरीला होता है। अगर बात करें तो ये अलग-अलग प्रकार के कैंसर को करने वाला होता है, कैंसर कारक होता है। जो आपके प्रजनन दोष है, बच्चा उत्पादन करने की क्षमता है, चाहे वो पक्षी हो या इंसान हो या पशु हो, सब में उसके जो संतान होती है उनमें कमियां आ जाती हैं। जैसे कमियों की प्रजनन दोष की बात करें तो प्रजनन दोष पक्षियों में पाया गया जब रेचल कॉर्सन ने ddt के दुष्परिणाम के बारे में बताया तो अमेरिका की एक खोज में यह पाया गया कि जो पक्षी होते हैं उनके अंडों का जो कवच होता है बाहरी, वो काफी कमजोर हो गया था, जिसकी वजह से जो पक्षी थे उनके अंडों से चूजे नहीं बन पा रहे थे, और जब चूजे ही नहीं बनेंगे तो पक्षियों की संख्या वहां पे कम, तेजी से कम होना शुरू हो गया था, क्योंकि ddt उनके शरीर में प्रवेश कर चुका था। आज की वीडियो में हमने जाना ddt के बारे में, ddt क्या होता है, किसने उसकी खोज की है ना जी, उसकी निर्माण विधि को जाना हमने, और उसके प्रभाव और उसके दुष्प्रभाव के भी हमने यहाँ पे जाना। उम्मीद है ये सब आपको क्लियर हुआ होगा।